हाय दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं स्पेशली एएलपी और अदर्स जो भी ऑल ओवर गवर्नमेंट एग्ज़ाम जो होते हैं उनके लिए एक स्पेशल चीज़ बताने वाला हूँ कि आपने क्या कर नहीं करना है इन सब चीज़ों के लिए अगर आपको बनना है तो। तो वीडियो एडिक्शन के ऊपर मैं आज बना रहा हूँ, नशे के ऊपर, कि आपको अगर एएलपी बनना है, आपने सपना सजो रखा है कि हाँ स्पेशली मुझे एएलपी ही बनना है, तो आपने नशे बिल्कुल नहीं करने हैं। क्योंकि अगर आप नशा करते हो, आप ड्रिंक करते हो या फिर टोबैको टाइप के यूज़ करते हो, तो एक तो ये आपकी बॉडी को डिफेक्ट करता है, दूसरा आपकी मेंटल जो एबिलिटी होती है उसको भी कमज़ोर कर देता है। और ये बहुत ही बुरी बात है। अगर आप एएलपी के साइको टेस्ट में बैठोगे या फिर मेडिकल में जाओगे तो आप बिल्कुल ही फेल साबित हो जाओगे वहाँ पे। तो अगर आपको एएलपी बनना है, स्पेशली एएलपी, तो नशे नहीं करने आपको दोस्तों। मैं जानता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद भी आप लोग नशे मुश्किल से ही छोड़ पाओगे, लेकिन अगर एक हज़ार लोगों में से अगर दस पाँच लोग भी मेरे इस वीडियो को देख के कुछ समझेंगे कि हाँ हमें नशा नहीं करना चाहिए, तो मैं समझ जाऊंगा कि मैं सफल हूँ, क्योंकि वो दस पाँच लोग और दस पाँच लोगों को बताएंगे, ऐसे ऐसे करके मेरी जो बात है वो बहुत लोगों तक पहुंचेगी। तो आपको नशा बिल्कुल नहीं करना है और इससे बच बचना है। अगर आप इसके चंगुल में हैं तो इससे बचे कैसे? नंबर वन, आपको अपने दिमाग के अंदर सोचना है कि इसका रिज़ल्ट क्या आने वाला है। अगर आप हर चीज़ का रिज़ल्ट पहले ही पता आपको चल जाएगा तो आप वो चीज़ नहीं करोगे। आपको पता है कि आप ज़्यादा धूम्रपान करते हो तो आपको टीबी होनी है और अदर्स जो default है बॉडी में वो होने हैं। और अगर आप उस रिज़ल्ट में पूरा खो जाओगे कि हाँ मुझे हो चुका है, तो आप बिल्कुल नशा नहीं करोगे। इसलिए आपको ये सोचना है कि अगर आपने नशा किया तो आप कभी भी एएलपी नहीं बन पाओगे। यहाँ तक कि आप कोई भी government job पाने में असफल रहोगे। बहुत ही मुश्किल से आपका ये मेडिकल और पास हो पाएगा अगर आप नशा करते हो। तो नशा बिल्कुल ही नहीं करना है। और दोस्तों आज का वीडियो बस इतना ही था कि नशा, नशे के बारे में आपको अवेयर करना है। और एएलपी के जो साइको टेस्ट होते हैं उसमें अगर आप नशे में लिप्त हैं तो कभी भी पास नहीं हो पाएंगे, क्योंकि साइको टेस्ट बहुत ही अजीब तरीके का एक टेस्ट होता है जो आपकी माइंड एबिलिटी को पढ़ लेता है और समझ जाता है। दूसरा, मेडिकल जब होता है किसी भी एग्ज़ाम, गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए जब आप मेडिकल जब देते हैं तो उसमें भी आप पूरी तरीके से पता चल जाता है कि आप में कितना मतलब मेंटल एबिलिटी है। अगर आप टोबैको टाइप के कुछ यूज़ करते हैं तो आपके मुंह के अंदर पूरा का पूरा डॉक्टर्स चेक करते हैं और उनको पता चल जाता है कि फॉल्ट है और वो आपको फेल कर देते हैं। यहाँ तक कि आँखों को भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है जब हम मतलब किसी भी नशे का यूज़ करते हैं, तो आपको कोई भी नशा नहीं करना है। ये तो थी पहली बात इस वीडियो की। अब पार्ट टू की बात करते हैं कि दूसरी मैंने बात करनी थी कि आप लोग ये पूछते हैं मुझसे कि कब तक वैकेंसी आएगी रेलवे में, एएलपी के लिए, टीटी के लिए कब तक वैकेंसी आएगी रेलवे में। व्हाट्सएप पे रोज़ सौ डेढ़ सौ मैसेज इसी क्वेश्चन को लेके आते हैं और यूट्यूब पे कमेंट भी बहुत आते हैं इसी क्वेश्चन को कि कब तक आएगी। तो मैं क्लियर कर दूँ, देखो आपने कब तक के चक्कर में नहीं फंसना है। आप आज ये वीडियो देख रहे हो, आप मान लो कि नोटिफिकेशन कल आ चुका है, नहीं कल आएगा, नोटिफिकेशन मान लो आ गया है, आप मान लो नोटिफिकेशन आ गया और दो मंथ्स के बाद आपका एग्ज़ाम है, आप क्या करोगे? आप बहुत तेज़ी से रेस लगाओगे, तेज़ी से preparation करोगे, तेज़ी से अपना कवर करोगे सिलेबस, है ना। तो आपने मतलब कब आएगा, क्यों आएगा, कैसे आएगा, आपने ये नहीं सोचना है। आपने करना क्या है, जब नोटिफिकेशन आता है आप preparation करते हो ना, तो वही preparation आपने अभी से करनी है ना। जो सारा दिमाग लगाना है वो preparation पे लगाओ, टाइम पे मत लगाओ कि कब आएगा। अरे जब आएगा तब आएगा, लेकिन आपने preparation अगर पूरी कर रखी है तो आप ये मान लो कि नौकरी आप कर रहे हो, आप मैथ लगा रहे हो, आप रीजनिंग पूरा कंप्लीट है, इंग्लिश कंप्लीट है, जीके कंप्लीट है, तो आप खुश रहो कि मेरे पास तो government job है, पक्की है, क्योंकि मेरे पास preparation है। तो preparation करो, इस चीज़ के पीछे मत भागो कब आएगी। आएगी इतना पक्का है, आज नहीं कल आएगी, कल नहीं परसों आएगी, लेकिन जॉब तो आएगी। ऐसा तो है नहीं कि शटर डाउन हो गया रेलवे का, कभी जॉब देगा नहीं, वो जॉब तो निकालेगा। और 2017 में टेंटेटिव जो डेट थी वो ईयर मंथ पक्का नहीं है कि किस मंथ में आएगा, लेकिन आएगा, इसी 2017 में ही आएगा। तो आप लोगों से अनुरोध है कि preparation पे अपना फोकस रखें, समय पे ना कि कब आएगा। आप preparation करते रहो, सफलता ज़रूर हासिल हासिल लगे हासिल होगी। अगर आप पूरी तरीके से मेहनत करते हैं तो सफलता कहीं जा ही नहीं सकती आपके अलावा। और वीडियो में कुछ बदलाव अगर आप लोग चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, कुछ सुझाव देना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। व्हाट्सअप नंबर मेरा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और व्हाट्सअप के लिए मैं स्पेशली बता दूं कि आपने करना क्या है, आपने व्हाट्सअप नंबर मांगना नहीं है। मैं आप इस वीडियो में बता रहा हूं कि वह मेरा व्हाट्सअप नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से वो नंबर अपने फ़ोन में सेव कीजिए। और मुझे अगर आपको ग्रुप में ऐड होना है, रेलवे और अदर्स एग्ज़ाम का जो ग्रुप मैंने बनाया है उसमें अगर ऐड होना है तो आपने सिर्फ अपना नंबर, अपना नाम और कौन सी स्टेट से हो, आपने उसी नंबर मेरे नंबर पे सेंड करना है। उसके बाद मैं आपको सेव कर दूंगा, ठीक है दोस्तों। और एक और बात मैं इस वीडियो में कंप्लीट कर दूं कि बुक्स आप लोग पूछते हैं, देखो बुक्स के लिए भी मैं बता दूं, कोई भी बुक बेकार नहीं होती, लेकिन बुक्स का जो तरीका है चूज़ करने का वो सही होना चाहिए। दो तरह की बुक्स होती हैं, एक होती है जो जिनको सिलेबस आता है, जिनको सिलेबस आता है, जिन्होंने सिलेबस थोड़ा बहुत कवर कर लिया या फिर पूरी तरीके से सिलेबस कवर कर रखा है, सिर्फ उनको प्रैक्टिस की ज़रूरत है, एक टाइप की बुक उनके लिए होती है। और जो दूसरी टाइप की बुक होती है वो होती है जो बिगिनर है, जिन्होंने अभी तक कुछ नहीं किया, कुछ नहीं देखा, यहाँ तक कि सिलेबस के बारे में भी नहीं पता उनको, तो वो बुक्स उनके लिए होती है। तो बिगिनर जो स्टार्ट कर रहे हैं उनके लिए आप बुक्स मैं बता रहा हूँ, उनके लिए मैथमेटिक्स की आर एस अग्रवाल उनको लेनी है, और यूट्यूब पे ऑनलाइन गुरुजी और स्टडी आईक्यू और अमर सर और भी बहुत सारे चैनल्स हैं, आप उन्हें देखिए। लेकिन आर एस अग्रवाल में चैप्टर वाइज जो मैथमेटिक्स का सिलेबस जो दिया है उसको आपने सीखना है और ऑनलाइन गुरुजी से सीखना है, प्रैक्टिस करनी है। और उसके बाद आप जब प्रैक्टिस पूरी तरीके से कर ले कर लोगे, पूरा सिलेबस आपका कवर हो जाएगा। उसके बाद प्रैक्टिस की बारी आएगी तो प्रैक्टिस के लिए आपको रेलवे की कोई भी पब्लिकेशन की बुक आप ले सकते हो। स्पेशली असिस्टेंट लोको पायलट के लिए अरिहंत की बहुत सारी बुक्स आती हैं और किरण पब्लिकेशन की भी बहुत सारी बुक्स आती हैं। आप कोई भी लो, उससे कोई भी बात नहीं है, आपका ही फ़ायदा है। आपने एक बुक ली, कवर किया, दूसरी बुक ली, कवर किया, तीसरी ली, कवर किया, मतलब जितनी ज़्यादा बुक्स आप बनाओगे, जितनी ज़्यादा बुक्स आप पढ़ लोगे, उतना ही आपका फ़ायदा है। और दोस्तों, अगर कोई दोस्त पढ़ाना चाहता है मैथ यूट्यूब पर तो प्लीज़ प्लीज़ मुझसे कांटेक्ट करें, मैं उसके यूट्यूब चैनल को सपोर्ट करूँगा। यहाँ तक कि मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग, कुछ भी कोई भी सब्जेक्ट हो आप पढ़ाना चाहते हो तो प्लीज़ मुझसे कांटेक्ट करें। और मैं पिछली कई वीडियोस से ये सवाल उठा रहा हूँ, ये बातें आपको बता रहा हूँ कि जो भी दोस्त पढ़ाना चाहते हैं प्लीज़ आएँ, सामने आएँ, मुझसे कांटेक्ट करें और अपना यूट्यूब चैनल खोलें, पढ़ाएँ। मैं उनके चैनल को मतलब शेयर करूँगा, सपोर्ट करूँगा। और एक लास्ट का क्वेश्चन जो मैं मतलब पिछली कई वीडियो से बोल रहा हूँ कि क्या मुझे मतलब रेलवे टूर ट्रैवल करना चाहिए, मतलब रेलवे ट्रैवल टूर जो भी है, मतलब रेलवे में घूमना चाहिए और रेलवे में ट्रैवलिंग व्लॉग आप तक पहुँचाना चाहिए या नहीं, तो इसके लिए सपोर्ट आपको करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं बता दूंगा। और आपको लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। एम है अगर 5000 सब्सक्राइबर हो जाते हैं जल्दी से जल्दी तो मैं ये व्लॉगिंग वाला चैनल स्टार्ट करूँगा। आपने चिंता नहीं करना है, व्लॉगिंग का चैनल अलग ही होगा। इसमें एक दो वीडियोस मैं शुरू में डालूंगा, उसके बाद व्लॉगिंग वाला चैनल अलग होगा इसके। और जो ये चैनल है एजुकेशनली पर्पस, इसमें मैं ऐसे ही वीडियोस अपलोड करता रहूँगा। और दोस्तों प्लीज़ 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 अगर आप नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को, लाइक कीजिए और कमेंट करना भूलिए ना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।